एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो, एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर हो, एक अच्छा बैटरी बैकअप हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा फ़ोन लिया जाए। क्या Redmi 13C फ़ोन ठीक रहेगा या Poco C65 लिया तो कौन सा फ़ोन लिया जाए, समझ नहीं आ रहा। तो फिर आप सही जगह आए हैं। मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए वीडियो की शुरुआत सबसे पहले Poco C65 4G phone से की जाए, जो कि इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक चार्जर, सी टाइप केबल देखने को मिलती है। सिर्फ 10 वोल्ट के चार्जर ने तो काफ़ी डिसअपॉइंट किया। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन की बैक में हमें डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में matte finish scratchless back body देखने को मिलती है, बाकी प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलता है। फिनिशिंग तो काफ़ी बढ़िया है। इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 192 ग्राम्स है। साथ में इस फ़ोन में हमें 8.1 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन लाइट वेट होने के साथ साथ हैंडी भी है। ओवरऑल लुक वाइज देखने में ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बाकी इस फ़ोन में हमें गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। तो चलिए अब क्यों ना इस फ़ोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिलता है विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। इस फ़ोन के डिस्प्ले हमें 260 पीपी डेंसिटी का resolution 83.7 percent, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हम इस फ़ोन में। बाकी काफ़ी डिसेंट सी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि आसानी से बजट के फ़ोन में देखने को मिलती है। बाकी इस फ़ोन के डिस्प्ले में 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। तो चलिए अब इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें MediaTek Helio G85 processor देखने को मिलता है विद 12 नैनोमीटर चिपसेट, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस तो इस बजट के हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया रहेगी। साथ ही में इस फ़ोन में हमें एंड्रॉयड 13 वर्जन, फोर जी तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor, dedicated SIM slot देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। बाकी इस फ़ोन में सिंगल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि ऑडियो एंड स्पीकर परफॉर्मेंस तो डिसेंट रहेगी। जैसा कि आप देख ही रहे हैं, लैग इशू तो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा हमें 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फ़ोन में हमें एक ऑक्सिलरी लेंस देखने को मिलता है जो कि 0.08।
मेगापिक्सल का है। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन के सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फ़ोन में हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है विद 2.0 अपर्चर रेट। साथ ही में इस फ़ोन में हमें LED flash, HDR, time lapse, portrait, night mode जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा टेन एक्स जूम तक सपोर्टेड है। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन की मुझे इस बजट के हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया लगी। डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी में भी इस फ़ोन का कैमरा काफ़ी बढ़िया है। Indoor and outdoor camera performance भी इस फ़ोन की काफ़ी बढ़िया है। तो चलिए फिर अब इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। वैसे तो ये फ़ोन 18 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन इस फ़ोन के बॉक्स में तो हमें सिर्फ 10 वोल्ट का चार्जर ही देखने को मिलता है। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से 10 टू 12 आवर्स तक का रहेगा। बाकी फुल चार्ज होने में तो ये फ़ोन काफ़ी टाइम लेगा। फाइनली अब इस फ़ोन के प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर सेवन थाउजेंड है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर सेवेंटी फाइव हंड्रेड है। तीसरा और आखिरी eight G B RAM and two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर एट्टी फाइव हंड्रेड है। हमें तीनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर फाइव हंड्रेड का क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन को साइड में रखा जाए और भरा जाए हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Redmi 13C 4G phone है। इस फ़ोन के भी बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक 10 वोल्ट का चार्जर, सी टाइप केबल देखने को मिलती है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए इस फ़ोन के भी लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन के भी बैक में हमें डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में हमें plastic frame, plastic back body देखने को मिलती है। बाकी इस फ़ोन में काफ़ी डिसेंट सी लुक देखने को मिलती है। तो चलिए इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का भी वेट 192 ग्राम्स है। साथ ही में इस फ़ोन में हमें 8.1 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन भी पोको के फ़ोन जैसा लाइट वेट और हैंडी है। तो चलिए अब इस फ़ोन के भी डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें I P S L C D panel देखने को मिलता है विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। इस फ़ोन के भी डिस्प्ले में हमें 260 पी पी डेंसिटी का resolution, 83.7%, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है। इस फ़ोन की भी डिस्प्ले में 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। बाकी इस फ़ोन के भी डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें MediaTek Helio G eighty five processor देखने को मिलता है विद ट्वेल्व नैनोमीटर चिपसेट। साथ ही में इस फ़ोन में भी हमें Android thirteen version four G B तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor, dedicated SIM slot देखने को मिलता है। इस फ़ोन में भी हमें सिंगल स्पीकर देखने को मिलते हैं, यानी कि ऑडियो एंड स्पीकर परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन में भी डिसेंट रहेगी। देखिए ओवरऑल परफॉर्मेंस में तो कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन जैसे मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ, इस फ़ोन में पोको के फ़ोन से तो काफ़ी कम देखने को मिलता है। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के भी कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा हमें 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है, जो कि 2 मेगापिक्सल का है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फ़ोन में भी हमें एक ऑक्सिलरी लेंस देखने को मिलता है, जो कि 0.08 मेगापिक्सल का है। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन के सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फ़ोन में भी हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है विद 2.0 अपर्चर रेट। साथ ही में इस फ़ोन में हमें LED flash, HDR, night, time lapse, portrait mode जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा 10x zoom तक सपोर्टेड है। कैमरा परफॉर्मेंस में भी इन दोनों फ़ोनों में कोई खास डिफरेंस तो नहीं है। इस फ़ोन का भी कैमरा डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी के लिए बेस्ट रहेगा। इस बजट के हिसाब से तो इन दोनों फ़ोनों की कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। तो चलिए ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। अब इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन भी 18 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन इस फ़ोन के बॉक्स में तो हमें सिर्फ 10 वोल्ट का चार्जर ही देखने को मिलता है। बैटरी बैकअप भी इन दोनों फ़ोन का सेम ही रहेगा, जो कि 10 टू 12 आवर्स तक का है। ये फ़ोन भी फुल चार्ज होने में काफ़ी टाइम लेगा। फाइनली अब क्यों ना इस फ़ोन के भी प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर सेवेंटी सेवन हंड्रेड है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर एट्टी फाइव हंड्रेड है। तीसरा और आखिरी eight G B RAM and two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस ऑनलाइन स्टोर्स पर इलेवन थाउजेंड है। हमें तीनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर फाइव हंड्रेड का क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। अब बात करते हैं कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। सबसे पहले प्राइसिंग की बात करें, जो कि इन दोनों फ़ोनों के प्राइस में तो ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। इन दोनों फ़ोनों के टू फिफ्टी सिक्स जी वाले वेरिएंट में 2500 का डिफरेंस है। अब लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि देखने में तो ये दोनों फ़ोन ही काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। डिस्प्ले परफॉर्मेंस तो सेम है ही, साथ ही में ही गेमिंग परफॉर्मेंस भी इन दोनों फ़ोनों की सेम ही रहेगी। ओवरऑल परफॉर्मेंस के साथ साथ कैमरा परफॉर्मेंस भी इन दोनों फ़ोनों की सेम है। बैटरी बैकअप भी इन दोनों फ़ोनों का सेम ही रहेगा। अब देखिए, इन दोनों फ़ोनों में जो मेन डिफरेंस था वो प्राइस का था। अगर आपको टू फिफ्टी सिक्स जी स्टोरेज वाला वेरिएंट चाहिए, वो भी कम प्राइस में, तो डेफिनेटली पोको का फ़ोन ही एक बेस्ट बजट फ्रेंडली फ़ोन रहेगा। वैसे भी मुझे बाकी वेरिएंट्स के प्राइस अकॉर्डिंग पोको का फ़ोन ही बेस्ट लगा।